तो दोस्तों आज ये वीडियो के अंदर आपको रिपेयर करके दिखाऊंगा ये जो सैमसंग कंपनी का टीवी है। तो दोस्तों इसी तरह कुछ भी अननोन कंपनी देखेगा तो ज़रूर इसके अंदर मार्केट का लोकल किट जो चाइना पीसीबी देखा जाता है। तो ये टीवी ऑन नहीं हो रहा है, सप्लाई देने के बाद इसका इंडिकेटर जल रहा है, तो ये सीरीज लैम्प ग्लो कर रहा है और अभी इसी टाइम इसका इंडिकेटर देखिए जल रहा है, ठीक है। तो पार्टी ने बताया इसका प्रॉब्लम है, टीवी ऑन नहीं हो रहा है, इसीलिए इसका अलग अलग पैनल बटन पुश करके आपको दिखाता हूँ। देखिए ये अभी ऑन नहीं हो रहा है। और चलिए इसका रिमोट मेरे पास है, ये रिमोट दबा के भी एक बार देखता हूँ कि ये स्टैंड बाई मोड पर है कि नहीं है। रेड बटन दबाने के बाद भी दोस्तों ये टीवी ऑन नहीं हो रहा है। दोस्तों इसी तरह जो प्रॉब्लम है कैसे रिपेयर किया जाता है, कौन कौन पार्ट्स चेक करना पड़ेगा, कितना वोल्टेज देखने का ज़रूरत पड़ेगा, सब कुछ ये वीडियो के अंदर दिखाऊंगा इसका बैक कवर ओपन करने के बाद। दोस्तों इसलिए वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिए। फाइनल दोस्तों इसका बैक कवर ओपन किया, आप देख सकते हो। इसी तरह इसका ये जो मॉनिटर का पिक्चर ट्यूब है और इसका अंदर देखिए मार्केट का लोकल पीसीबी है और बहुत दिन से ये ओपन नहीं है। पार्टी ने बताया 3 साल मैं जिस टाइम से ये टीवी को ख़रीद किया अभी तक इसका कुछ भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है, बट इसी टाइम ये अभी नहीं चल रहा है। तो दोस्तों इसका अंदर देखिए एक वायर ओपन है, ये पहले से ही ओपन है। तो दोस्तों लग रहा है कि ज़रूर कुछ भी एक टेक्नीशियन इसको ओपन किया है। दोस्तों कुछ टाइम का बाद ही ज़रूर ये पता चल जाएगा। बट दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिए। इसका वायरिंग सब कुछ मैं ओपन किया अच्छा करके काम करने के लिए। और इसका जो डिगसिंग कॉयल है इसका अंदर जैक नहीं है तो सोल्डरिंग है, सोल्डरिंग को भी ओपन कर देता हूँ, तब ये पीसीबी उल्टा करके अच्छा करके चेक करने के लिए और काम करने के लिए भी आसान हो जाए। तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक वॉच कीजिए। तो दोस्तों लग रहा है ये पीसीबी अभी तक इसका अंदर काम नहीं हुआ है, तो कोई बात नहीं। इसका ऐसी जो सप्लाई कॉर्ड है ये भी ओपन कर दिया। तो मेरा शॉप के अंदर ये टीवी है, कोई बात नहीं। इसका जो पहले से ही जो टाई से इसको वायर को टाइट करके इसको वायरिंग को कंप्लीट किया था, ये भी मैं कट करके ये जो वायर है टाइट लगेगा उल्टा करने के लिए, इसलिए मैं ये कट कर दिया। और पीसीबी को उल्टा करके भी आपको एक बार दिखाऊंगा, मैं भी अच्छा करके एक बार देख लेता हूँ, देखने के बाद आपको दिखाता हूँ। और पीसीबी को भी थोड़ा सा साफ साफ करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आप कंटिन्यू वॉच कीजिए। तो दोस्तों पीसीबी को मैं अच्छा करके साफ साफ किया। साफ साफ करने के बाद आपको देखना चाहते हैं किस टाइप पीसीबी है। देखिए मार्केट का लोकल पीसीबी है। बट दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, मैं पार्टी को भी दिखाया कि आप सच बात है कि कोई टेक्नीशियन ये टीवी को रिपेयर करने के लिए आया है कि नहीं। उसका बाद वो लास्ट में बात है कि मैं घर पर नहीं था, हो सकता है आ सकता है। तो इसीलिए देखिए ये जो दो रेजिस्टेंस है, ये दो रेजिस्टेंस को काट किया, काट करके वो टेक्नीशियन चला गया। वो क्यों नहीं इसको रिपेयर किया मुझे को पता नहीं है, पार्टी ने नहीं बताया। तो चलिए कोई बात नहीं।
तो दोस्तों अभी इसी टाइम जो करना पड़ेगा, इसका EHT supply तो ओपन है, रेजिस्टेंस काटा हुआ है, और ये जो मेन फिल्टर कैपेसिटर पर एक बार वोल्टेज चेक करके देखना पड़ेगा। मैं चेक करके देखा कुछ भी वोल्टेज स्टोर नहीं है। वोल्टेज स्टोर होगा तो ज़रूर आप पावर सेक्शन को अच्छा करके चेक कीजिए। और उसके बाद ये जो रेजिस्टेंस ये अभी तो ओपन है, तो इसी कंडीशन पर, ठीक है, इसी कंडीशन पर ये रेजिस्टेंस EHT supply पर ही ओपन है। हो सकता है कुछ थोड़ा टेस्ट किया कि वोल्टेज drop problem हो सकता है, तो मैं एक 100 वाट बल्ब कनेक्शन किया EHT supply line के अंदर, आपको देखा कौन पोजीशन पर कनेक्शन किया, अलग से AC code में कनेक्शन किया। कनेक्शन करने के बाद मैं 200 वाट बल्ब सीरीज करके एक बार सप्लाई देके दिखाता हूँ। देखिए जब मैं 200 बल्ब से सीरीज करके सप्लाई दे दिया, देखिए इसका बल्ब जल रहा है। अभी चेक करना पड़ेगा कि इसका अंदर सप्लाई कितना आ रहा है, इसीलिए मीटर को 200 DC range पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद EHT supply अभी कितना बन रहा है, 109 वोल्ट। मतलब दोस्तों इसका EHT supply okay है। अलग अलग वोल्टेज 27 वोल्ट ये भी ओके है, ये 11 वोल्ट ये वोल्टेज भी ओके है, और ये 15 वोल्ट, मतलब ये इसका अलग अलग output voltage, all voltage okay है। अभी EHT supply open है। तो अभी क्या करना पड़ेगा, एक बार EHT supply line है इसका अंदर आप जंपर कनेक्शन करके देख सकते हो, 2.2 वाट 1 ओम्स इस तरह रेजिस्टेंस कनेक्शन करके देख सकते हो। अभी दोस्तों इसका अंदर रेजिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस का टंग इसी तरीके से वो काट किया, ये सोल्डरिंग करने के भी प्रॉब्लम हो जाएगा, तो इसलिए मैं यहाँ पर अलग से एक रेजिस्टेंस कनेक्शन किया। आप देख सकते हो ये अलग से एक रेजिस्टेंस है 2.2 ओम्स, ठीक है, 1 वाट 2 वाट का रेजिस्टेंस कनेक्शन किया, ठीक है, EHT supply line के साथ। उसका बाद एक बार सप्लाई देके देखूंगा कि वोल्टेज कितना बन रहा है और टीवी चालू होता है कि नहीं, ये भी एक बार देखना पड़ेगा। मीटर को 200 DC range पर सिलेक्ट किया। अभी भी इसी टाइम 200 सीरीज बल्ब से सप्लाई दे देता हूँ। देखिए सप्लाई दे दिया, और अभी क्या देखना पड़ेगा, वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। टीवी भी अभी तक चालू नहीं हो रहा है, और दोस्तों देखिए सीरीज बल्ब हल्का सा ग्लो कर रहा है, टीवी चालू नहीं हो रहा है, और पीसीबी से एक चींची टाइप आवाज़ निकल रहा है। अभी EHT supply देखिए वोल्टेज प्रॉपर नहीं है, ड्रॉप है 49 50 वोल्ट का आसपास, मतलब EHT supply drop हो गया। तो दोस्तों इसी तरह अलग अलग सभी वोल्टेज drop देखने को मिल जाएगा। बट जो EHT supply पहले ओके था, जो डैमी लोड लगा के मैं आपको देखा है, अभी ड्रॉप है, इसका रीजन क्या है? तो दोस्तों इसका रीजन बहुत कुछ हो सकता है। ये जो EHT supply line के अंदर एक कैपेसिटर है, ये कैपेसिटर शॉर्ट हो सकता है, और दोस्तों खुद ही EHT short हो सकता है, और ये जो बीच में जो लाइन आउटपुट, ये जो बूस्ट PF है, जो नेगेटिव के साथ कनेक्शन रहता है, ये जो बूस्ट PF ये शॉर्ट हो सकता है, ये आउटपुट ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट हो सकता है, कुछ भी पार्ट्स शॉर्ट हो सकता है। और दोस्तों ये जो योक कॉइल का पॉइंट है, ये दोनों जो पॉइंट है इसका अंदर जो कनेक्शन रहता है, तो वो योक कॉइल भी शॉर्ट हो सकता है, और ये जो 180 वोल्ट लाइन का अंदर जो डायोड है, डायोड का पास ये जो कैपेसिटर रहता है 250 वोल्ट का, ये भी शॉर्ट हो सकता है। यही कुछ रीजन है, ठीक है, ये सब रीजन से हो सकता है। बट फर्स्ट मैं जो देखूंगा कि ये जो योक कॉइल का जैक है, ये जैक का एक बार ओपन करूँगा।
दोस्तों चाइना PCB के अंदर ये प्रॉब्लम कम आता है, तो ये ओपन करने के बाद जो ये कॉयल है वो पता चल जाएगा सही है कि नहीं है। बट ब्रांडेड PCB के अंदर ये कॉयल फॉल्ट हो सकता है। ये दोस्तों मार्केट का जो किट है ये मॉनिटर ट्यूब के अंदर कनेक्शन ये कॉयल ख़राब कम होता है, बट हो सकता है। चलिए सप्लाई देने के बाद पता चल जाएगा। सप्लाई दे दिया। सप्लाई देने का बाद इसका EHT supply फिर भी एक बार देखना पड़ेगा सही बन रहा है कि नहीं। दोस्तों अभी तक इसका EHT supply drop है, इसका मतलब सीरीज बल्ब भी ग्लो कर रहा है, इसका मतलब आउटपुट सेक्शन का और कुछ शॉर्ट है और इसका ये कॉइल अभी सही है, ये कॉइल फॉल्ट नहीं है। तो आपको बात है कौन कौन पार्ट्स फॉल्ट हो सकता है, बट ये जो EHT है, EHT अधिकतर फॉल्ट हो सकता है चाइना PCB के अंदर। बट दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूँ वो टेक्नीशियन क्या किया, देखिए EHT के ऊपर एक स्टिकर रहता है जिसका अंदर नंबर रहता है, वो स्टिकर का आउट कर दिया। कोई बात नहीं, मैं ये जैक को कनेक्शन कर दिया और EHT का भी ओपन करूँगा, न्यू EHT लगा के आपको दिखाऊंगा, ठीक है। फाइनली दोस्तों न्यू EHT connection किया। कनेक्शन करने के बाद जिस तरह मैं आपको फर्स्ट चेक करके दिखाया ये रेजिस्टेंस कनेक्शन करके, तो अभी एक बार सप्लाई देके देखूंगा कि ये पुराना वाला EHT है तो वोल्टेज सही बन रहा है कि नहीं। मीटर का नेगेटिव पर पिक्चर ट्यूब का नेगेटिव के साथ कनेक्शन किया, मीटर को 200 DC range पर सिलेक्ट किया। अभी भी सीरीज लाइन से सप्लाई देके देख रहा हूँ। दोस्तों अभी इसी टाइम सप्लाई दे दिया, लाइट नहीं आ रहा है, तो एक बार EHT supply check करके देखना पड़ेगा। अभी EHT supply proper देखिए 110 वोल्ट प्रॉपर बन रहा है और EHT पर ये सप्लाई जा रहा है, मतलब EHT fault का बजाय इसका सप्लाई वोल्ट ड्रॉप हो गया था। और दोस्तों देखिए टीवी बिल्कुल ओके ऑन हो गया, ठीक है। तो प्रैक्टिकली आप और वीडियो देखना चाहता हो तो EHT supply drop क्यों हो जाता है और EHT section short को कैसे चेक किया जाता है, दोस्तों मैं शॉर्टकट तरीका से मैं आपको दिखाऊंगा। मान लो ये स्टैंड बाई मोड पर है, इसी तरह अंगुली लेके, अंगुली का अंदर थोड़ा सा पानी लेके टच करेगा तो जो की पॉइंट है तो टीवी ऑन हो जाता है, बट ये पहले से ही स्टैंड बाई ऑन है इसलिए ऑन हो गया। Thank you दोस्तों ये वीडियो फुल वॉच करने के लिए।
मेक्सिको के फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पर पहुंची है और इससे पहले देखिए तमाम खास मेहमान जो हैं वो भी पहुंचे।